अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ chicken Aloo curry की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत टेस्टी बनती है, बहुत मज़े की होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Chicken Aloo curry बनाने के लिए मैंने 700 ग्राम chicken लिया है। chicken को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है, इसे हम मैरिनेट करेंगे। इसमें ऐड करेंगे तीन बड़े चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट, एक चौथाई कप दही ऐड करेंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे chicken पे अच्छे से कोट हो जाए और आधा घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप साथ के साथ भी बना सकते हैं। देखिए सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। एक पैन लेंगे, इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें हम आलू को फ्राई कर लेंगे। मैंने तीन बड़े आलू लेके उन्हें कट करके पानी में डाल दिया था जिससे उनका कलर चेंज नहीं होगा। आलू ऐड कर देते हैं। आलू को हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे। आलू को फ्राई करने से ना इनका टेस्ट बढ़ जाएगा, ये बहुत अच्छे लगेंगे। देखिए आलू फ्राई हो गए हैं, निकाल लेते हैं। हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना था, हल्का सा कलर चेंज होने तक ही फ्राई करना था। आलू को फ्राई करने से ना ये थोड़े सॉफ्ट भी हो जाते हैं, थोड़े गल जाते हैं और इनका टेस्ट भी बढ़ जाता है, बहुत टेस्टी लगते हैं। देखिए मैंने सभी आलू को निकाल लिया है। इसमें ऐड करेंगे हम खड़े मसाले। एक चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच काली मिर्ची, तीन से चार लौंग ऐड करेंगे, तीन बड़ी इलायची और एक पीस दालचीनी का ऐड करेंगे। खड़े मसाले थोड़े फ्राई हो जाएंगे तो इसमें ऐड करेंगे दो बारीक कटी प्याज और प्याज को हम फ्राई कर लेंगे। चलाते हुए फ्राई करेंगे जिससे एक जैसा कलर आएगा। देखिए प्याज फ्राई हो गई है, प्याज को भी हम निकाल लेंगे। मैंने सभी प्याज को निकाल लिया है। इसमें ऐड करेंगे chicken जो हमने मैरिनेट होने के लिए रखा था। chicken को ना हम भून लेंगे। chicken को भूनने से इसकी जो रो स्मेल है ना वो ख़त्म हो जाएगी। चलाते हुए भूनेंगे। देखिए chicken अच्छे से भुन गया है। इसमें ऐड करेंगे प्याज। मैंने एक बड़ा प्याज लेके उसका पेस्ट बना लिया है, ये ऐड कर देंगे। और साथ ही ऐड करेंगे टमाटर का पेस्ट। मैंने दो टमाटर लेके उनका भी पेस्ट बना लिया था, ये भी ऐड कर देंगे और इन्हें भी अच्छे से भून लेंगे।
चलाते हुए अच्छे से भूनेंगे। तो जो हमने प्याज निकाली थी ना, वो भी क्रश करके इसमें ऐड कर देंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची। ये कलर के लिए है, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। कश्मीरी लाल मिर्ची ऐड करने से ना जो हम सब्ज़ी या करी बना रहे हैं उसका कलर रेड हो जाता है, अच्छा सा कलर आ जाता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर दीजिएगा। देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है। इसमें ऐड करेंगे आलू जो हमने पहले फ्राई करके रखे थे। अच्छे से मिक्स करेंगे और एक मिनट के लिए मसाले में पका लेंगे। देखिए एक मिनट हो गई है। इसमें ऐड करेंगे पानी। एक गिलास पानी ऐड करेंगे और चला के देख लेंगे। अगर आपको लगा कि पानी कम है तो आप और ऐड कर दीजिएगा। देखिए मुझे पानी थोड़ा कम लग रहा है, आधा गिलास से थोड़ा सा ज़्यादा पानी और ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। इस पॉइंट पे ना आप नमक भी चेक कर सकते हैं। अगर आपको नमक कम लगे तो आप और ऐड कर दीजिएगा। मैंने इसमें दो गिलास से थोड़ा सा कम पानी ऐड किया है। कवर करेंगे और कवर करके chicken और आलू के गलने तक पकाएंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे, मीडियम और लो के बीच में रखेंगे। हाई फ्लेम रखेंगे तो पानी जल जाएगा। देखिए सात से आठ मिनट हो गई है, chicken और आलू अच्छे से गल गए हैं। खोल के देख लेते हैं, चेक कर लेंगे कि आलू और chicken अच्छे से गला है या नहीं। देखिए chicken अच्छे से गल गया है, chicken ने हड्डियाँ छोड़ दी हैं। और मैं आलू भी दिखा देती हूँ, आलू भी अच्छे से गल गए हैं। देखिए आलू भी गल गए हैं। फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसमें ऐड करेंगे हरा धनिया और तीन से चार हरी मिर्ची ऐड करेंगे, जिसे मैंने बीच से कट कर लिया है। हरी मिर्ची से ना इसका टेस्ट बढ़ जाता है। chicken curry कोई भी हो, चाहे chicken curry हो या आप नॉर्मल करी बना रहे हो, उसमें हरी मिर्ची ऐड करेंगे ना तो उसका टेस्ट बढ़ जाएगा। देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी हमारी करी बनी है। फ्लेम को ऑफ करेंगे और डिश आउट करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी chicken Aloo curry बनती है। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। Agar आपको मेरी ये chicken Aloo curry की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। अल्लाह हाफिज़।